ईश्वर के जिस नाम का अभ्यास है उसका स्मरण करना चाहिए। विषयासक्त संसार में चित्तवृत्ति का निरोध कैसे हो? कई लेखक कहते हैं कि विषय भोग हमारा कर्तव्य है। इस आयु में संयम धर्म का समर्थन करना विचित्र सा मालूम होता है। तथापि मेरा अनुभव मैं कैसे भूलूं? निर्विकार बनना शक्य है, इसमें मुझे कोई शक नहीं। प्रत्येक मनुष्य के लिए इस प्रयास को करना कर्तव्य है। निर्विकार होने के कई साधन हैं। साधनों में राजा राम नाम है। प्रातःकाल उठते ही राम नाम लेना और राम से कहना कि मुझे निर्विकार कर, मनुष्य को अवश्य निर्विकार करता है। किसी को आज तो किसी को कल। शर्त यही है कि यह प्रार्थना हार्दिक होनी चाहिए। बात यह है कि प्रतिक्षण हमारे स्मरण में, हमारी आंखों के सामने ईश्वर की अमूर्त मूर्ति खरी होनी चाहिए। अभ्यास से इस बात का होना सरल है। जब वासनाएं आप पर हावी होने का प्रयत्न करें, आप अपने घुटनों के बल बैठ जाएं और ईश्वर से सहायता के लिए प्रार्थना करें। मुझे राम नाम से सदा ही सहायता मिली है। आखिरकार मुझे तो उसी एक रामवान का सहारा लेना है जिसे मैं जीवन की सभी बुराइयों का उपचार मानता हूँ, और वह यह है कि हम जो भी लड़ाई लड़ें, हमारी लड़ाई शुद्ध हो। हमें सत्य और अहिंसा से तनिक भी विचलित नहीं होना चाहिए। अगर हम अपनी गाड़ी को इन दो पटरियों पर चलाते रहेंगे तो आप पाएंगे कि हम अपनी लड़ाई में चाहे हजार गलतियां ही क्यों न किए हों, उसमें शुद्धता की सुगंध होगी और उसे लड़ना हमारे लिए सुगम होगा।